Hello dear students, class 9 science के chapter 7 motion का ये लेक्चर नंबर 19 है और इस लेक्चर में आज हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 7.4 ऑफ पेज नंबर 77। ठीक है, देखते हैं क्या दिया हुआ है एग्जाम्पल में। देखिए एग्जाम्पल में बोल रहा है starting from a stationary position. देखिए स्टेशनरी पोजीशन का मतलब होता है रुका हुआ। ठीक है, Rahul pedals his vehicle bicycle to attain a velocity of 6 meter per second in 30 second. देखिए Rahul जो है साइकिल चलाना शुरू कर रहा है अभी यहाँ से। अब वो साइकिल जैसी पैडल मारना शुरू करता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे उसका स्पीड बढ़ता है और वो उसका वेलोसिटी पहुंच जाता है 6 मीटर पर सेकेंड, 30 सेकेंड के अंदर उसका पहुंच जाता है 6 मीटर पर सेकेंड। तो स्टार्टिंग में उसका कितना था, 0 था, अब पहुंच गया 6 मीटर 30 सेकेंड्स में। Then he applies brakes such that the velocity of the bicycles comes down to 4 meter per second in next 5 second. अब क्या कर रहा है वो ब्रेक लगा रहा है, तो ब्रेक लगाएगा तो उसका साइकिल स्लो हो जाएगा और यहाँ तक पहुंचते पहुंचते जो उसके साइकिल का जो स्पीड है या वेलोसिटी है वो हो जाता है 4 मीटर पर सेकेंड। अब ब्रेक लगाने में उसको कितना समय लगा, पाँच समय, पाँच सेकेंड का समय लगा। Calculate the acceleration of the bicycle in both the cases. Both the cases मतलब इन दो केसेस में आपको फाइंड आउट करना है कि उसका एक्सेलरेशन कितना था। ठीक है, तो कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देखते हैं। देखिए सोल्यूशन आपका स्टार्ट कैसे होगा, आपको दो केस लेना है, क्वेश्चन में दोनों केस बोला है। ठीक है, तो फर्स्ट केस में उसका इनिशियल वेलोसिटी कितना था। देखिए जब Rahul यहां से शुरू कर रहा था तो जब वो पैडल मारना शुरू किया तब तो उसका वेलोसिटी जीरो था। ठीक है, तो यहां पर देखो इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी हम यू से डिनोट करते हैं, वो हो गया जीरो। ठीक है, अब उसके बाद हम लिखेंगे फाइनल वेलोसिटी। तो फाइनल वेलोसिटी कितना है फिर से देख लो, जब वो यहां से लेकर यहां तक पहुंच गया तो ये हो गया उसका फाइनल वेलोसिटी, जो कि कितना पहुंच गया था 6 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी को हम v से डिनोट करेंगे और वो होगा 6 मीटर पर सेकेंड। देखो सेकेंड के ऊपर इनवर्स लगा है, उसका मतलब यही है कि वो डिनोमिनेटर में है। ठीक है, तो 6 मीटर पर सेकेंड। कितना समय लगा उसको, तो क्वेश्चन में बता दिया है कि उसको 30 सेकेंड लगा इस वेलोसिटी पहुंचने में। अब एक्सेलरेशन का एक फॉर्मूला होता है a is equals to v minus u upon t, यानी कि final velocity minus initial velocity upon time taken. ठीक है, तो सबका वैल्यूज पुट करेंगे। देखो फाइनल वेलोसिटी था 6 मीटर पर सेकेंड में से इनिशियल वेलोसिटी है 0 मीटर पर सेकेंड को सब्ट्रैक्ट करेंगे और समय कितना लगा नीचे लिखा हुआ है 30 सेकेंड्स। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा 0.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि एक्सेलरेशन का आपको पता है क्या होता है, एक्सेलरेशन का जो यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर आपको second to the power S to the power minus two दिखेगा क्योंकि डिनोमिनेटर में सेकेंड स्क्वायर आएगा। ठीक है, अब ये तो फर्स्ट केस का आंसर हो गया।
अभी सेकंड केस में क्या था, देखो सेकंड केस कहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ से शुरू होके यहाँ तक जब उसने ब्रेक अप्लाई करना शुरू किया, ठीक है, तो अब इनिशियल वेलोसिटी कितना होगा, 6 मीटर पर सेकेंड, और फाइनल वेलोसिटी कितना होगा, यहाँ पर पहुंचने पर उसका वेलोसिटी था 4 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आप ये देखिए यहाँ पर in second case initial velocity कितना हो गया, 6 मीटर पर सेकेंड, और उसको हम यू से डिनोट करते हैं। उसके बाद आप लिखोगे फाइनल वेलोसिटी जो कि है v equals to 4 metre per second, क्योंकि जब उसने ब्रेक अप्लाई किया तो 4 मीटर पर सेकेंड उसका स्पीड हो गया था, ठीक है। और टाइम कितना लगा उसको, 5 सेकेंड का। फिर से फॉर्मूला सेम लगेगा जैसे कि हमने यहाँ पर लगाया था, a equals to v minus u upon t, ठीक है। तो v कितना है, फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर 4 मीटर पर सेकेंड, इनिशियल वेलोसिटी है 6 मीटर पर सेकेंड और टाइम आ गया 5 सेकेंड का। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर माइनस में आएगा, minus four metre per second square, क्योंकि माइनस क्यों आएगा, देखिए यहाँ पर 6 और 4 में आप देखो 6 बड़ा है और 6 के साथ में माइनस का साइन है, ठीक है। तो जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो माइनस टू आएगा, फिर आप 5 से डिवाइड करोगे तो zero point, minus zero point four metre per second square आएगा। अब एक्सेलरेशन निगेटिव जब होता है तो उसको हम रिटार्डेशन बोलते हैं, ठीक है। तो दोनों केस में हमने सॉल्व कर लिया, क्या क्या आंसर आया एक बार उसको हम फिर से लिख लेंगे। The acceleration of the bicycle in first case is 0.2 meter per second square and in second case it is zero point, minus 0.4 second square, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है एक्सरसाइज, एग्जाम्पल नंबर 7.4 को। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।